दोस्तो नमस्कार दोस्तो जो प्रधान मंत्री जी की ये स्कीम थी अपने मोत की एक साजी सक्षने रचने की चिट्थी दोरा जो एक चिट्थी आई थी इस पे कोई पुलिस को कोई मज़द नहीं मिल रही हैं ये सब अजीबों गृत सबन के रह गया है क्योंकि दूसरी तरफ देखा जाए तो बीजेपी इसमें नकाम हो गई है जिस ख़बर को दबाने के लिए उन्होंने की ये नकली ख़बर उठाई थी जिस ख़बर को दबाना चाहते थे नोट बंदी जी एस्टी जिन पिनको जवाब देने थे कि डॉलर का क्या हाल चल रहा रहा है रुपे का क्या हाल चल रहा है पेट्रोल की किम्ते को बढ़ रही है वो तो और बढ़ गई है उसके बाद लेकिन उसमें ये असफ़ल हो गए कि इस मुद्व का उन दबा लेंगे इन बातों में तो अब इन्होंने दुबारा समाचारों में डिबेट्स में जहिन ज जहिन-जहिन करना स्टार्ट कर दिया दुबारा तेजी से कोई भी सवाल पूछे कोई भी कुछ पूछे तो ये चिलाने देख जाओ तु देश दरोई तु फिर दुबारा उन्ही बातों पर आगे हैं ये जो साल बर पहले तेज किया था नोने पना दूसरी बात दोस्तों ही था जो बिमार था उसको उसको परिवार वाले स्टाल ले पाए क्योंकि लाइने बहुती बैंकों में पैसे ने निकलवा पाए तो दोस्तों ये जरूरी नहीं है कि सिर्फ मोतें वहीं हुई हैं बैंकों के भार लाइनों में मोतें घरों में भी हो गई हैं क्योंकि लोग पैसे निकालनी पाए एक पोस्ट पढ़ना था उसकी लड़की की बारात वापस चलेगी तो ऐसे ऐसे जो हदसे हुए हैं इनको यहां से कोई भूलनी पाएगा वो लोग तो कभी बीजेपी को वोट देंगे नहीं पर जिनके साथ नहीं बिती है वो भी उनको दर्द समझो एक जबरदस्ती का सिंगल अदमी का गलट डिसीजन जो अब तक पूरा देश बुगत रहे जीटीपी की इरगी सब कुछ बरबाद हो गया और साथ साथ कितनी मोतें होई कितनी बरातें वापस गई किस-किस अलग तरह के दुखदर्द लोगों को सहने पड़े जो आप और मैं जानते भी नहीं वो तो वही जानते हैं जिनके साथ बीती है सोचिए आप इस बास तो ये तो कमेंट्स दो तीन कमेंट्स मैंने को बताई लोगों को क्या क्या हल हुआ होगा कई सुनने वाले भी होंगे जिनके साथ कुछ बीता हुआ हम दिनों में लोगों ने लखड़ियां कहा ही लाट़िआं कहा ही पूलिस вкус की अलग बात है फिर भी कई लोग बोलते हैं अछले साथ दिसीजिन था अवलब बात है तरक शास्त्रहों ने अर्थचर्च्रहीं सब ने मना किया था ह्यह मतलुक वह बीलग पेट्रोल दे रहा है वो बहुत महंगा दे रहा है हमारे आस पास के पड़ोसी गरीब देशों में भी पेट्रोल काफी ससता है लेकिन हमारे देश में जो पेट्रोल की हाज़त है ये सरकार सिर्फ और सिर्फ पैसे जोड़ती जा रही है ये सिर्फ हमको लूट के खाती जा र यह सबका साथ सबका विकास नहीं है यह सिरफ BJP का साथ RSS का साथ और BJP और RSS का विकास यह यह करना चाथी BJP यह देश की नहीं नन्हां है न थी ना होगी तो दोस्तों यह अपने मुद्बों प्राहि आ बस नजर बंद रखा है और आगे जाके वो छूट जाएंगे तो चुठी तो चुठी प्लान तो इंका पूरी तरह से फ्लोप रहा इसमें इनको कोई भी काम्यापी नहीं मिली अच्छा आप डिबेट्स में आप देखेंगे तो इन्होंने दुबारा साल दो साल पहले जैसे चलाते थे सैटिफिकेट बाढ़ते थे डिबेट्स में बीजेपी के जो लोगे उन्होंने दुबारा स्वश्यू कर दिया अब फिर से यह हिन जैह हिन तू देख भारत मता की जैपोल इन्होंने दुबारा यह श्रू कर दिया यह दुबारा इसी चीज में लग गया है अब बीजेपी खाते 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 लास्ट के कुछ दिनों में महीना दो महीना तीन महीना चार महीना पहले देश को भटकाने के लिए कुछ अच्छी चीज़े निकालेगी स्की में कि यह लास्ट में लड़ू देना कि दुबार आ जाएंग वो काम करेगी तो उस चम आप लोगों ने भटकना नहीं है यह निकत पूरा जुमला सरकार दुबार आने की तैयरी के लिए यही कर रहे हैं लोगों कि लास्ट के दो तीन मेने भारत की जंता बांट दो थोड़ा सा पैसा बाट दो यह बाट दो कि दारू पिने वालों को दारू बाट दो वरतों को कुछ और बाट दो बच्चों को जैसे मुवाइल दिये थे भी तो यह ठैके की लालच लालच फैके खुद खाने के लिए यह आपको हजार दोजार तीन हजार का आइटम दे के यह चारह ज स्कीम देके जुटे वादे करके दुबारा आने की बहुत कोशिश करेगी लेकिन फिर पेट्रोल के दाम देख लो 200 रोपे लिटर पहुंच जाएंगा राम से अगले 5 साल तक तो तो गाड़ियों में पेट्रोल नहीं डालेगा गाड़ियां सीधा फूग दी जाए गरेंगी गरों में नई गाड़ियां खरिदना भूल जाओगे ये सिर्फ अमीरों का देश रह जाएगा फिर अमीर जी सकते हैं सांस लेने के लिए गरीब नहीं रह जाएंगे सब बरबाद होके रह जाएंगे खाना पानी तेल सब कुछ इतना महेंगा हो जाएगा कि देश और वैस दिल कहता है बात आपका दिल भी कहता हूगा अगर बीजेबी जैसी सरकार दुबारा आगी तो उले पांस साल ये भारत नहीं जल पाएगा ये धरम के नाम पर खतम हो जाएगा धरम के नाम पर ही तबाव जाएगा देश ये जैन दोस्तों